दोस्तों, uttar Pradesh के bulandshahr में Tableegi Jamat की तरफ से 24 से 26 अगस्त तक चलने वाला एक इज्तिमा जो कि कैंसिल हो गया, उसे रद्द कर दिया गया है, जो कि आप आपके स्क्रीन पर ये वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो में आपको Tableegi Jamat के सारे लोग दिखाई देंगे। बहुत सारे लोग जो है वो वहां पे जमा हुए थे, क्योंकि 24 तारीख से लेकर 26 अगस्त तक ये इज्तिमा चलने वाला था, लेकिन अचानक वहां पर पुलिस पहुंचती है और उसके बाद उस इज्तिमा को कैंसिल कर दिया जाता है। जो कि आप देख सकते हैं सारे लोग अपने पेटी और अपना जो बोरिया बिस्तर है वो उठाकर जा रहे हैं। अधिकारियों ने कहा कि या तो आप यहाँ पे जो तंबू लगा हुआ है या तो आप खुद उखाड़ लीजिए उसको, या फिर जबरदस्ती के लिए आप तैयार हो जाइए, वरना हम इसे जबरदस्ती उखाड़ देंगे। और इस Tableegi Jamat के इज्तिमा को कैंसिल करवाने का क्या वजह था वो भी मैं आपको बताने वाला हूं। आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, bulandshahr के सियाना कस्बा में होने वाली Tableegi Jamat ijtama को स्थानीय अधिकारियों के साथ अनुमति विवाद के बाद अचानक रद्द कर दिया गया है। 24 से 26 अगस्त तक आयोजित होने वाली इस कार्यक्रम को अधिकारियों के विरोध का सामना करना पड़ा, जिन्होंने दावा किया कि इस निष्पादन के लिए आवश्यक अनुमति नहीं दी गई थी। तनाव तब बढ़ गया जब लगभग 12 पुलिसकर्मी कार्यक्रम स्थल पर पहुंचे और प्रतिभागियों को निर्देश दिया कि वो लगाए गए तंबू को तुरंत उखाड़ दे या जबरन हटाने का सामना करे। बताया जा रहा है कि जिस जगह पे ये कार्यक्रम चल रहा था वहां पे 10 से 12 पुलिसकर्मी आते हैं और बताते हैं कि जो तंबू लगाया गया है Tableegi Jamat के इज्तिमा के लिए, उस तंबू को तुरंत उखाड़ दिया जाए, वरना आप जबरन उसे हटाने के लिए हमारा सामना करें। उसके बाद आप देख स-, देख सकते हैं कि किस तरीके से जो Tableegi Jamat से जो कि अलग-अलग राज्य से वहां पे पहुंचे थे इस इज्तिमा के लिए, उनको वहां से अपना बोरिया बिस्तर समेट कर वहां से जाना पड़ा और ये खबर जो है वो सामने आई है। बहुत सारे वेबसाइट ने इस खबर को छापा है, बहुत सारे लोगों ने ट्वीट करते हुए इस वीडियो को शेयर किया है कि uttar Pradesh के bulandshahr में ये जो Tableegi Jamat का इज्तिमा चल रहा था, 24 से 26 अगस्त तक ये इज्तिमा चलने वाला था, लेकिन अचानक वहां पे पुलिस के साथ विवाद होता है, जबकि बताया गया कि इसको लेकर कोई अनुमति नहीं ली गई थी और ना ही दी गई थी, जिसके वजह से वहां पे जो ये कार्यक्रम चल रहा था उसे रद्द कर दिया गया। रद्द होने के बाद आप देख सकते हैं किस तरीके से लोग जो है वो अपने सामान लेकर वहां से जाने लगे और उसके बाद ये खबर जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। लेकिन आप किस तरीके से देखते हैं इस खबर को जो आपको देखने को मिला है कि जिस तरीके से Tableegi Jamat का ये जो इज्तिमा चल रहा था उसे जो कैंसिल किया गया, उसके बारे में आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।